आईए आज का ये सिनेरियो जब किसी भी एमर्जेंसी के अंदर थोई बैट दिल गए और हॉस्पितल फूल हो गए है चलिए देखिये मरीज का अदाज कैसे कर सकते हैं आईए आईए आप ऐसे लिए आप ये वो पेशेंट्स है जो कोरोना के आज कल दरदर भटक रहे हैं और हॉस्पिटल्स में बैट्स ना होने की वज़े से दवाईया ना होने की वज़े से ओक्सिजन कम होने की वज़े से इनको वापस कर दिया जा रहा है तो ऐसे मरीज अपने लोगों की सेवा कैसे कर सकते हैं और एमर्जेंसी इन लोगों की हेल्प कैसे कर सकती है आपने जनली देखा होगा एमर्जनसी में चार या पाँच बेड रहते हैं मैं उन सब डॉक्तर्स को जिनकी चोटी चोटी क्लिनिक्स हैं जहां पर एक चोटा सा भी बेड अवेलेबल है वो इन मरीजों को कैसे अटेड करें एक पाँच बेड में गाउन डाल लेना है गाउन डाल लेने के बाद असेस करना है ये मरीज वाके में आया किस मजबूरी की वज़े से था अगर इनके पास कोर्णा की रिपोर्ट है और इनका ऑक्सीजन सैचुरिशन कैसा चल रहा है तो हमारे पास आप्सीटर्स में ये मॉनिटर्स रहते हैं ये मॉनिटर्स हमारे को ऑक्सीजन लेवल्स बताते हैं कि मरीज की ऑक्सीजन कैसे चल रही है ये पल्स ऑक्सीमीटर प्रोब है जो आपको हॉस्पिटल में मिलता है और आप देखिए ये ग्राफ बनने के बाद एक वैल्यू आती है यहाँ पर ये 100% ऑक्सीजन के साथ आया है तो आपको ऐसी फैमिलीज को जो डर के हमारे हॉस्पिटल आ रहे हैं जिनकी ऑक्सीजन 90 से उपर है उनको बताना है कि आप पहली बात खत्रे में नहीं है और आप ऐसे मरीजों का घर पे अराम से इलाज कर सकते हैं जिनका भी ऑक्सीजन 90 से जादा है इन लोगों को जादा थर एक तो डर और एक खाना ना खाना वोमिटिंग होना डाइरिया एमोशन्स होना और सास खुलने की तकलीफ होती है खासीती तो सबसे पहले आप इन पेशेंट्स के अटेंडर को समझाना है कि आप मार्केट में वाले मार्केट में मिलने वाले रेगुलर माउथ वाशेस या घर में गरम पाने के साथ नमक के साथ गरारे करिए इसके बाद ये लोग क्योंकि कुछ भी नहीं खाते हैं इसलिए आपको घर का बना हुआ निंदू पानी शिकंजवी जिसमें वाइटमेट C बहुत अच्छा होता है या मार्केट में बने बने वारे साथे जो आप पिला सकते हैं कोशिश करिए मरीज को दो दो घंटे पे कुछ ना कुछ देते रहिए इसके बाद छोड़े बचों का एक भूक लगने का सीरप आता है सिप्रोहेटिडीन ये कई नाम से मार्केट में आता है बहुत अंडर यूटिलाइजड है ये कोरोना का इलाज नहीं है पर इससे भूक लग जाती है भूक खुल जाती है जैसे ही मरीच खाना खाना शुरू कर देता है वो थोड़ा सा बेटर फील करने लगता है उसमें फेट आ जाता है अब जादा तर कोरोना का ट्रिक्मेंट जो भी हम हॉस्पिटल में करते हैं वो उनके बुखार के लिए जाती में खड़-खड़ के लिए सास पूलने के लिए होता है बुखार के लिए कई बार हम लोग ने समझा है मार्केट में आने वाली परस्तमॉल की कई ब्रैंड की दवाईयां जो दो से तीन बार ली जा सकती है एक बार दो बार तीन बार अगर चोटा हो कोई वेट में कम हो तो गोली को आदा कर दीजे यह गोलियां on the counter available है और safe है इसके लिए आपको medical prescription की ज़रूरत नहीं है परस्तमॉल के लिए acidity के लिए कई लोग पेंटर परजोल रेवी परजोल खाते हैं खाजी के लिए market में बहुत सारे सीरा पाते हैं सब इक जैसे है अब यह तो हो गया सिम्टम्स का इलाज कि आप अपनी oxygen चेक करिए आप खाना खाईए आप अपना अगर आप देखिए market में ऐसे oxygen के मास्क साथ है यह मास्क में आराम से मिल जाता है यह मास्क में एक एक पाइप रहता है और दूसरा एंड दूसरा पाइप रहता है एक पाइप इस मास्क के साथ जुड़ जाता है लो जुड़ गया यह वाला पाइप आप oxygen के इस वाले एरिया में लगा सकते हैं इसके बाद एक नौब आती है और यह oxygen कितने लीटर पर चलानी है यह सब के साथ यह बनाल बनाया आता है जबी भी आप लेते हैं तो आप oxygen को पहले दो या तीन लीटर पर खोलिए इसके बाद आप देखिए इसमें हवा आ रही है कि है नहीं पेशन्स को अराम से लिदा के यह oxygen मास्क आप कमफर्ट करके लगा दीजिये और यह oxygen देखते रही है मान लीजिए oxygen थोड़ी दिर पांच मिन्ट वेट करने के बाद नहीं बढ़ रही तो आप इसकी वैल्यू थोड़ी और भड़ा सकते हैं जैसे जैसे टाइम बी आते जाएगे कि हम 90 तक मिंटेन कर लें क्योंकि यह सिलेंडर बहुत कम oxygen के साथ आते हैं यह एक दिन में खतम हो जाते हैं इसलिए आप कोशिश करिए कि oxygen का यूज कम से कम करिए ज्यादा नहीं दूसरा मार्केट में यह छोटे मॉनिटर साथे पल्स ऑक्सिमेटर बोलके यह पल्स ऑक्सिमेटर सिर्फ एक बटन के साथ ओन हो जाता है और यह एक्जैक्ट सेम रीडिंग देता है जो रीडिंग बड़ा मॉनिटर हॉस्पिटल में देता है आप देखिए यह भी सौ परसेंट बता रहा है ऑक्सिजन और यह वाला पल्स ऑक्सिमेटर भी इस प्रेशन की ऑक्सिजन जब मापता है तो वो भी इसको सौ ही बताएगा पर यह बताने में जब तक यह ट्राइंगल आते हैं फिर यह वैल्यू आनी शुरू होती है देखिए तो यह चोटे पल्स ऑक्सिमेटर बड़े पल्स ऑक्सिमेटर आल्मोस्ट सेम तरह की इंफर्मिशन देते हैं लोगों का सवाल यह है कि मार्किट में या तो अक्सिजन मिलने रही और मिल रही है तो कम है तो हम क्या करें तो आप के पास क्योंकि यह आप्शन नहीं है या जिस ताइम पर यह आप्शन नहीं मिल रहा है आप मरीज को समझाना पड़ेगा कि आप आउन्दे मुओं के लेटे है एक तकिया दो तकिया तीन तकिया इस तरफ तकिया आपकी मर्जी है कोशी शेक रहें कि मरीज ऐसे उल्टा होके लेटे दस मिनिट पंदरा मिनिट उसके बाद अगर ट्राई करें तो लेट एक करवट भी ले सकता है पर सबसे ज्यादा बेनिफिट आउंदे मुँ से होता है क्या यह साइंस है 100% यह साइंस है पुराने जमाने में जब लंक्स की डिसीज हो जाती थी और लंक्स बहुत बैडली खराम हो जाते थे तो भी यह वेंटिलेटर के ओपर भी पेशेंट को उल्टा करा जाता था उसका कारण क्या है जो यह बैक साइड ऑफ लंक्स के अंदर जो एयर स्पेसेज हैं उसको कोरोना अफेक्ट नहीं करता इसे लि कि इस वकत मरीच को कहना है कि यह पाल्स अक्सिमेटर लगा के रखे और अब आप ऑक्सीजन से करिए जब आप ऑक्सीजन से करेंगे और पेशेंट की ऑक्सीजन कम आ रही होगी देखिए 97 अब आप डीप ब्रीधिंग करिए साथ कि आपके सामने यह ऑक्सीजन थोड़ी थोड़ी फ्लक्शुएट करती है आप ब्रीधिंग करते जाहिए साथ चितनी आपको एफट होता है आप ब्रीधिंग करिए देखिए 97 से 98 वा ब्रीधिंग करते जाहिए सार थोड़ी थोड़ी 99 वा और आप देखेंगे उल्टा लेटने से 5% तक का बेनिफिट हो जाता है 95 वाली ऑक्सीजन कभी-कभी 98-99 तक पहुंच जाती है सिरफ बगैर ऑक्सीजन के एक दिन में आदे से दो भंटा उल्टा लेटने से बहुत फरक पड़ जाता है पर लोग पूछेंगे क्या ये इनफ है क्या इसके अलावा और कोई ट्रीक्मेंट है जी यहाँ है बहुत सारी मार्किट में आज की तारिक में रेमडेस्वीर इंजेक्शन के बारे में चल रहा है ब्लेक भी हो रही है, शोर्टेज भी हो गई है पर आज तक के साइंस के किसी भी स्टडी के अंदर रेमडेस्वीर से जान बसते नहीं देखा गया फिर ये क्यों भी करी है और क्यों दी जा रही है और क्यों अप्रूव हुई ए FDA के तुरू क्योंकि हमारे पास स्टार्टिंग में इसके लावा जादा कोई दवाई नहीं थी अगर आप डेटा में जाए तो सचा ये है कि दुनिया में आज तक सिर्फ दो दवाईयां बनी है जो कोरुना में लोगों की जान बचाती है जिसमें सबसे पहली दवाई का नाम है स्टिरोईड का इंजेक्शन ये स्टिरोईड का इंजेक्शन जिसकी स्टडी यूके में हुई थी इसको कहते हैं डेक्सा मीतेसोन ये ना तो ब्लैक हुआ ना लोग इसके पीछे भागे क्यों नहीं भागे क्योंकि अगर आप इसकी MRP देखिए ये 10 रुपे है डेक्सा मीतेसोन के उपर UK ने स्टडी निकाली है और पूरे वर्ल्ड में ये स्टिरोड दिया जाता है ये इंजेक्शन रेमडेस्वीर से ज़्यादा जान बचा रहा है और ये मैं on record बोल रहा हूँ रेमडेस्वीर से ज़्यादा अफेक्टिव ये इंजेक्शन है पर ये सब medical guidance के अंडर ही दिया जाता है इसलिए रेमडेस्वीर के पीछे भागना छोड़िये जो available है जिससे हम अपने लोगों की जान बचा सकते हैं जो हमारे पास इंडिया में सस्ता available है आप उसके साथ जाएगे तो बाकी दवाईयों का क्या हुआ बाकी दवाईयां जो hydroxy chloroquine जो ivermectine बोलके दवाईयां आई थी वो सारी दवाईयां फेल हो गई ट्राइल्स के अंदर और उनको अब कोई यूज नहीं कर रहा है इसके अलावा सौ में 17 लोगों को सीरियस कोवीड इंफेक्शन में इसलिए उनको ब्लड थिनर का इंजेक्शन एक लेक्सेन या जो लोग घर चले जाते हैं डॉक्टर सुन को ब्लड थिनर की टैबलेट दे देते हैं यह ब्लड थिनर की टैबलेट स्टिरॉइड की जरूरत सिर्फ सेकिंड वीक में पढ़ रही है एक और चीज याद रखिए कि कोरोना की उमर सिर्फ चौदा दिन ही है अगर आप चौदा दिन जी गए तो आप कोरोना से जीद गए आमोमन आदमी की उमर फचास साथ साल होती है कोई रीजन नहीं है कि हम क हम सब जादा से जादा लोगों की जान बचा पढ़े हैं मैं संजीव कुमार संचाइन होस्पिटल हैदराबाद से गोल रहा हूँ